If you want to grow your YouTube channel to the 10x level, then this is the right time. पिछले पांच साल के अंदर जितने भी हमने फॉलोअर सब्सक्राइबर गेन करे हैं YouTube के ऊपर, उसकी सारी स्ट्रेटेजीज और सीक्रेट हमने इस वीडियो के अंदर बताया है। और ये YouTube के ऊपर सबसे पावरफुल वीडियो है। अगर आप देखोगे तो आपने बहुत जल्दी दस हजार सब्सक्राइबर कंप्लीट कर सकते हो। तो चलिए जानते हैं। YouTube में अभी हम बहुत सारी गलतियां कर रहे थे कंटेंट क्रिएशन के अंदर। अब YouTube बनाना कैसे है, चलेगा कैसे, क्या बोलना है, क्या टैग्स होते हैं, कैसे थंबनेल लिया जाता है, कैसे टाइटल सर्च किया जाता है, सारी चीजें। और बिजनेस चलाने के लिए YouTube क्यों इतना इंपॉर्टेंट है। Instagram पे हर कोई मिल जाएगा, बेसिकली टिकटॉक छप रही, Instagram छप रही, YouTube एक बड़े लोगों के लिए बड़ा गेम, ठीक है। अब डाउनग्रेड नहीं कर रहा Instagram की क्वालिटी। अब मैं देखो ये चीज इसलिए भी बोल पा रहा हूं, हमने YouTube के ऊपर ऐड के ऊपर काम करा, कैसी ऑडियंस I, convert, उनका कंटेंट बहुत क्लियर था, मुझे यहां से क्या मिलेगा। और वो पहली बार मैंने देखा लोग वीडियो पूरा कंप्लीट देख के आए हमारे पास, रेवोल्यूशन वाला, प्राइस पता उनको, पता है प्रॉब्लम क्या क्या है, सारी चीजें, और वो कन्वर्ट वाले माइंड वाले हैं, पैसा भी है उनके पास। Instagram और फेसबुक की ऑडियंस बिल्कुल भी ऐसी नहीं है। इसलिए मैं हमेशा से YouTube पे ज़्यादा फोकस करता हूँ, कभी Instagram के लिए स्पेशल कोई ज़्यादा कंटेंट हमने क्रिएट नहीं करा, इसलिए मैं YouTube पे ही ज़्यादा कंटेंट प्रेफर करना पसंद करता हूँ। इवन ये हमारी क्या क्या चीज़ बढ़ा रहा है, ट्रस्ट बढ़ा रहा है, अथॉरिटी बढ़ा रहा है। स्टार्ट करते हैं कंटेंट क्रिएशन से, हमें बोलना कैसे है। कोई बताएगा कि कंटेंट शूट कैसे होता है, मतलब क्या स्ट्रक्चर होता है, तुझे पता है?
लॉन्ग फॉर्म ऑफ वीडियो का
हाँ,
हुक स्टोरी ऑफर होता है एड्स का।
वेरी गुड।
स्टोरी ऑफर
हम यहाँ पे एक तरीके से मीडिया बायर हैं, परफॉर्मेंस मार्केटर हैं, हम ऐड बनाने के लिए बहुत जद्दोजहद करते हैं और वो ऐड परफॉर्म करते हैं, अच्छा काम भी करते हैं, इसलिए हम एक क्रिएटर भी हैं। हम ऐड किस सीक्वेंस में बनाते हैं?
Hook
Value offer, hook value offer या A I D A, attention, interest, desire और एक्शन। बट यहां पे हम रसल ब्रांसन वाला फॉर्मूला लेके चलेंगे, हुक, वैल्यू और ऑफर। अगर मैं ऐसी वीडियो बना के स्टार्टिंग से डालने लगूं तो शायद इतनी इंपैक्टफुल नहीं होगी। अगर मैं किसी से बात कर रहा हूं तो मैं स्टार्टिंग में कैसे करूंगा, जैसे मैं किसी इंडिविजुअल से बात कर रहा हूं। जैसे for example, if you want to grow on YouTube, तो लग रहा है ना कि मैं इससे बात कर रहा हूं। We want to grow, we भाई कितने हैं, अस नहीं, our family no. If you wanted to make ten lakh in a month then this is for you.
If you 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 हम किसी एक पर्टिकुलर इंसान से बात कर रहे हैं तो वो इंटरेक्शन लेवल काफी इंक्रीज हो जाता है। अब कंटेंट बनाने का तीन तरीके हैं जो हम कंटेंट को बनाते हैं। सबसे पहला हुक, वैल्यू, ऑफर। हुक के अंदर क्या चीज आती है, वीडियो किस चीज से रिलेटेड है। If you are a coach, consultant और एजेंसी ओनर, क्लियर हो गया कि ये उन लोगों के लिए बना रहा है। If you wanted to make 10 lakh net profit in a month, पता लग गया इनको 10 लाख बनाना उनके लिए। If you wanted to grow your YouTube channel like 10,000 subscribers, this video is for you. Hook complete खत्म, इसका काम खत्म हो जाता है। फिर हुक माने डायरेक्ट बता दिया कि हम ये चीज करने वाले हैं। हमारी वीडियो में, रिसेंट वाली वीडियो में ये चीज मिसिंग थी जो हम ये वाला कंटेंट मीटिंग वाला शूट कर रहे हैं। हमें स्पेशली इसके लिए अलग से हुक शूट करना है। इस मीटिंग के बाद मैं इसके लिए हुक अलग से शूट करूंगा। उसके बाद वैल्यू, वैल्यू जो मैं यहाँ पे प्रोवाइड करने वाला हूं, या YouTube कोई फ्रेशर भी होगा इस वीडियो को देखने के बाद उसके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। जो लाखों करोड़ों रुपए के YouTube channel बनाए हैं लोगों ने, या आ, करोड़ों रुपए बनाए YouTube के कोर्सेज से, वो सब कुछ यहाँ फ्री में बता रहा हूं मैं, सब कुछ। ये क्या है? वैल्यू। तो ये जो हम मीटिंग में बात कर रहे हैं कंप्लीटली वैल्यू हो गया। ऑफर बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। आप ऑफर सब्सक्राइब करने के लिए बोलते हो, कहीं लिंक पे जाने के लिए बोलते हो, या दूसरी वीडियो पे जाने के लिए बोलते हो। एक एक करके तुमसे पूछता हूं, तुम ऑफर में क्या लेना पसंद करोगे? अपना प्रोडक्ट सर्विस सेल करना पसंद करोगे, तुम्हारे लिए सब्सक्राइब करना पसंद करोगे, या दूसरी वीडियो पे भेजना चाहोगे?
Product service.
हम्म,
प्रोडक्ट और सर्विस।
मैं नहीं करना चाहूंगा।
दूसरी वीडियो।
वेरी करेक्ट आंसर। मैं सेकंड वीडियो में लेना चाह लेके जाना चाहूंगा। अब ये होता है कंटेंट का स्ट्रक्चर, ये कैच कर लो। अब ये होता है कंटेंट का स्ट्रक्चर। मैं चाहता हूं लोग मेरे से ज्यादा देर तक एंगेज रहें। YouTube का एक सबसे मेन एल्गोरिदम क्या है? वॉच टाइम। YouTube के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके अलावा YouTube के लिए कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है। कोई भी प्लेटफॉर्म अगर अपना बना रहा है तो कोई चाहेगा उस पर ज्यादा देर तक रुक के रहे, टिक के रहे, और जो जितना हमारे साथ ज्यादा रहेगा उतनी ज्यादा ट्रस्ट और अथॉरिटी बिल्ड होगी, और कंपनी यहीं पे फेल हो जाती है। पर्सनल ब्रांड इतने क्यों चल रहा है? क्योंकि वो इंटरेक्शन बहुत करते हैं, ठीक है, इंडिविजुअल इंटरेक्शंस, पब्लिक के साथ इंटरेक्शन। लेकिन कंपनी का क्या मोटिव होता है? बेचना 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 बेचना। आपने वैल्यू नहीं दी तो आप कैसे बेच सकते हो? इसलिए लोग आजकल डिस्कनेक्टेड फील करते हैं विद द कंपनी। जो कंपनी बहुत अच्छी है उनके इंटरेक्शन बहुत ज्यादा होंगे, उनके रेवेन्यू भी बहुत ज्यादा होंगे, राइट। जैसे बाहर की कंपनी देख लो, ब्रायन मोनकाडा की देख लो, सैम ओवेंस की देख लो, या जो भी बाहर के कोचेस कंसल्टेंट है, उनका टीम के साथ इंटरेक्शन होता है। लेकिन कंपनी क्या करते हैं? डायरेक्ट बेचो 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 बेचो। ऐसे नहीं प्रोडक्ट कंपनी कभी भी चलती। इसलिए आज की डेट में पर्सनल ब्रांड से लोग ज्यादा रेजोनेट करते हैं। ऑफर का मतलब यहां पे यह था हम इसका इंट्रो अलग शूट करेंगे और आउटरो अलग शूट करेंगे, ठीक है? वो अलग शूट होगा आउटरो, बीच की वैल्यू ये मिल रही है जो भी हम सिखा रहे हैं। आउटरो में क्या होगा, मैं चाहता हूं लोग मेरी एक वीडियो के बाद दूसरी वीडियो पे जाए और दूसरी वीडियो में मैं यही बोलूंगा इन दोनों वीडियो ने मेरी बिजनेस में मदद करी है, जो एक्चुअली में करी होगी जिस वीडियो ने, मैं वही सजेशन दूंगा, आप ये दोनों देख सकते हैं। And I will see you in the next video. मैं सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कह रहा, क्योंकि YouTube पे सब्सक्राइब का मैट्रिक्स है ही नहीं कुछ। लोग सोचते हैं कि सब्सक्राइबर से व्यूज बढ़ते हैं, घंटा कुछ नहीं होता सब्सक्राइबर से। सब्सक्राइबर नाम की चीज हटाई दो YouTube से तो कोई मतलब नहीं बनता। तुम्हारे अगर दस हजार फॉलोअर्स हैं और मेरे एक लाख हैं और हम डिफरेंट टॉपिक पे वीडियो बना रहे हैं, कुछ भी चीज कर रहे हैं, तो व्यू सेम जा सकता है, ठीक है, उससे मतलब ही नहीं है। चार लाख सब्सक्राइबर है कि चार लाख व्यूज आ जाएंगे हर वीडियो पे? नहीं आएंगे ना। तो वही चीज है, यहाँ पे जो सब्सक्राइबर है वो सिर्फ एक चीज शो करता है, अथॉरिटी, बस, कि इसके इतने नंबर हैं तो इसकी अथॉरिटी है इंडस्ट्री के अंदर, बाकी और चीजों से लेना देना नहीं है। YouTube पे लोग फेल क्यों होते हैं, क्या लगता है?
वो सब्सक्राइबर्स के पीछे भागते होंगे।
सब्सक्राइबर के पीछे भी भागते हैं, प्लस इसमें मेहनत बहुत है, कंटेंट बनाना, शूट करना, एडिट करना, डालना, एसईओ करना, टाइटल्स खोजना, फिर वो डालना, थंबनेल बनाना।
थंबनेल बनाना।
Instagram पे क्या टाटा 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 टा पब्लिश, तो इसलिए तो अथॉरिटी नहीं है। जिस चीज में जितनी मेहनत होगी, जितना काम होगा, उस चीज से तुम्हारी उतनी अथॉरिटी बनेगी। क्या YouTube में कंपटीशन है? कहीं कंपटीशन है? जो लोगों को लगता है ना कंपटीशन बहुत है, कोई कंपटीशन नहीं है भाई। अगर मैं अपना नया जो YouTube channel था धैर्य सिंह चौहान के नाम से, मैं मैं सोचा व्लॉगिंग का बना देंगे, कुछ अनस्क्रिप्ट चीजें बना देंगे उसके ऊपर। मैंने दो तीन वीडियो डाल दी ऐसी मोटिवेशन से रिलेटेड, हजार व्यूज, दो हजार व्यूज पहुंचने लगे उस पर, नए चैनल पे जिसपे सब्सक्राइबर है ही नहीं बिल्कुल भी। क्यों? और मैंने उसको प्रमोट नहीं करा कहीं पे भी, ना Instagram पे डाला ना कहीं पे, लोगों ने खुद देखना स्टार्ट करा, क्योंकि मुझे पता लग गया था YouTube पे सब्सक्राइबर्स का कोई ज्यादा महत्व नहीं है। ये चीज क्लियर हो गई कि कंटेंट कैसे बनेगा। हम क्या गलती कर रहे थे, हम डायरेक्ट ऑडियंस के साथ इंटरेक्ट नहीं कर रहे थे कि ये टॉपिक इस चीज से रिलेटेड है, तो हमें पहले इंट्रो शूट करना चाहिए, उसके बाद वैल्यू, जो हम ये वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके बाद ऑफर। ऑफर में क्या करना है, सब्सक्राइबर्स नहीं, क्योंकि महत्व ही नहीं है उस चीज का। हमें करना है कि दो वीडियो ने हमारी मदद करी है जो एक्चुअली में जब बिजनेस ग्रो करने में, उसमें भेजो, वो वो वाली वीडियो देखने जाएंगे, उसके बाद वो वीडियो देखेंगे तो वो दूसरे लूप में जाएंगे, क्योंकि उस वीडियो में सजेस्ट करूंगा इसने मेरी ये मदद करी। अब ये चीज मैंने कैसे ऑब्जर्व करी, ये मुझे कैसे सिखाया, किसने सिखाया, किसी ने नहीं सिखाया। ये चीज मुझे जानने को मिली, मेरे एक वीडियो थी जो बहुत वायरल हुई थी Instagram पे, टेन थाउजेंड फॉलोअर्स किस तरीके से करना है।
अब किस तरीके से टेन थाउजेंड फॉलोअर्स करना है मैंने वो कर दिया, लेकिन उसमें मैंने और सारी वीडियो को रिकमेंड करा। पूरा YouTube channel की ग्रोथ उस वीडियो की वजह से पचास हजार सब्सक्राइबर गेन हुए, पचास हजार एक वीडियो से, और वो भी एक महीने के अंदर अंदर। वो एक वीडियो पे जा रहा था, दूसरी वीडियो पे जा रहा था, तीसरी वीडियो पे जा रहा था, चौथी वीडियो पे जा रहा था। ये लूप बनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर ये लूप बन जाए, फॉर एग्जाम्पल आज तुमने किसी क्रिएटर की एक की वीडियो देखी, क्या तुम उसका प्रोडक्ट सर्विस खरीद लोगे? नहीं खरीदोगे। दस वीडियो देखोगे तो शायद खरीद लोगे। अभी जो रिसेंटली मेरे पास दो तीन लोग आए ना, उन्होंने बोला कि हम आपकी वीडियो देख रहे थे, मैं पूरी रात से आपकी वीडियो देख रहा था, मैं सारे इंटरव्यू आपके देख चुका हूं, मैं सारी चीज, मेरे तो माइंडसेट प्रिपेयर था कि मुझे आपसे लेना ही लेना है। मैंने देव के साथ आपका वो देखा, उसके बाद मैंने आपके क्लाइंट के टेस्टिमोनियल देखे, उसका उसका बिजनेस है इवन पचास करोड़ का, इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला जो अभी रिसेंटली कल कन्वर्ट हुआ है। उसने मेरे से बोला कि मैं तो पूरी रात से आपका वीडियो देख रहा था, हमसे तो काफी ज्यादा बिजनेस है, लेकिन वो हमारे में क्यों कन्वर्ट हुआ? Because trust and authority build हुई, क्योंकि वो लूप में हमारी वीडियोस देख रहा है, लूप में देखे जा रहा है, देखे जा रहा है। एक वीडियो से कभी कोई कन्वर्ट नहीं हो सकता, ये बहुत बड़ा मैट्रिक्स है। तो यहाँ पे क्लियर हो गया कि हमें लोगों को अपना कंटेंट दिखाना है। YouTube हमारी वीडियो के थ्रू वो YouTube पे टिका हुआ है, मतलब और कंटेंट कंज्यूम करे जा रहा है। तो YouTube क्या करेगा, हमारी वीडियोस को बूस्ट करेगा ब्राउजर फीचर की वजह से और बढ़ेगा। अब सबसे बढ़िया ट्रैफिक कौन सा माना जाता है?
रिकमेंडेशन
सजेस्टेड वाला, करेक्ट। सजेस्टेड वीडियो जो देखा होगा, ये वीडियो चल रही है, यहाँ पे साइड में छोटी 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 वीडियोस आती है, जो ये सबसे बढ़िया ट्रैफिक होता है। पता क्यों क्यों लगता है?
इंटरेस्ट सेम है ना।
नहीं, तुमने देखा होगा, तुम ये वीडियो देख रहे हो तो इससे रिलेटेड ही एक दो वीडियो, तीन चार वीडियो मिल जाएंगी। तो मतलब उसका इंटेंट है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, और इसका नहीं होता तो वो यहां आएगा, सजेस्ट में जाएगा। YouTube पे टैग्स काम नहीं करते अब। जो लोग टैग्स के पीछे भागते हैं ये वेस्ट है मेरे हिसाब से, ये काम नहीं करता। ठीक है, हमारे कंटेंट में क्या गलती थी ये पता लग गया, हम क्या करना है अब आगे। ठीक है, मैंने कुछ पॉइंट्स बना रखे हैं, उन चीजों के बारे में बताता हूं। कंटेंट का स्ट्रक्चर शूट कैसे होगा ये पता लग गया, कंटेंट हमें कैसे बनाना है, हुक, वैल्यू, ऑफर, ऑफर में दूसरी वीडियोस, एंड स्क्रीन कंप्लीटली बंद कर दो। इससे क्या हो रहा था कि सब्सक्राइबर का वो जा रहा था, सब्सक्राइब कर लो, और एक वीडियो का जा रहा था, लेकिन हम तो बोल ही नहीं रहे, इससे देख लो।
सेम वीडियो ये वाली देख लो आप, क्योंकि एक कंटेंट में शायद इतना ज्यादा पॉसिबल नहीं है कि सारी चीजें हम बता सके, तो मल्टीपल पार्ट में जाएगा और वो जरूरी नहीं एक बार में ही बैठ के देख ले, शायद दोबारा देखेगा कंटेंट, उसको हमारा कंटेंट इतना ज्यादा पसंद आ जाएगा कि हमारे सब, हमें सब्सक्राइब भी करेगा।
अच्छा भैया, अगर उसको हम अपनी वीडियो दिखाने चाह रहे हैं तो एंड स्क्रीन पे दूसरी वीडियो, सिर्फ दूसरी वीडियो पे तो लगा सकते हैं।
लगा सकते हैं, लेकिन हम कॉल टू एक्शन नहीं दे रहे ना। हम क्या कर रहे थे कि खत्म हो गया, अच्छा subscribe to this channel and I will see you in the next video. नहीं करना है, हमें सजेस्ट करना है कि जैसे वीडियो खत्म हो गई, I hope you like this video, इन दोनों वीडियो ने मेरी बिजनेस में बहुत मदद करी है, click here and watch this video and I will see you in the next video. ये मीटिंग इसलिए हो रही है क्योंकि हमें YouTube को इंप्रूव करना है, क्योंकि हमें मिलियन में सब्सक्राइबर लेके जाना है। जब हमने YouTube स्टार्ट किया था मेरे पास बहुत कंटेंट था, फटाफट कंटेंट बना के डाल रहा था, बना के डाले जा रहा था। तीन दिन, मंडे थर्सडे सैटरडे वीडियो आते थे विदाउट फेलिंग। क्या अब हम कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ना तो हम अपडेट देते हैं, ना YouTube हमारा मेन गेम है, लेकिन क्वालिटी ऑडियंस हमारा मेन गेम है। हफ्ते में एक वीडियो जाएगी, लेकिन इतनी तगड़ी वीडियो होनी चाहिए कि सामने वाला देख के पागल हो जाए कि अरे यार ये इतनी वैल्यू दे रहा है, इतना ज्यादा सिखा रहा है फ्री में। जब इसके पास पेड में जाएंगे तो बिजनेस ऑब्वियसली ग्रो करेगा। ये जो कंटेंट मैं बता रहा हूँ ना, ये ऑलमोस्ट सात साल एनालाइज करने के बाद YouTube को जब बता रहा हूँ। मेन चीज है कि हम जो भी चीजें कर रहे हैं, हमारी जो प्रॉब्लम आ रही है हम वो सॉल्व कर रहे हैं, और यही बिजनेस ओनर को प्रॉब्लम है। और मैंने लोगों को देखा है, लोग तड़पते हैं YouTube पे हम कैसे ग्रो करें, और YouTube तड़पते हैं ना, अगर देखा यार YouTube पे कैसे सब्सक्राइबर गेन होंगे, कैसे व्यूज गेन होंगे, क्या करें हम, कैसे कंटेंट बनाएं, क्या शूट करें, कैसे करें, लोगों को एक्चुअली में नहीं पता है। और जब मैं मुझे लगता था कि यार चार लाख सब्सक्राइबर होना, व्यूज वगैरह होना, ये कुछ आम बात है, ये तो सब लोगों का है। लेकिन मैं कम्युनिटी में देखा ना, जब लोग तड़प रहे हैं यार Dhairya, I just wanted to make my game really strong in YouTube, help me out please in this. और वो बड़े बड़े कोचेस हैं सारे, तो मुझे इससे पता लग गया कि हमारे पास क्या पावर है। ये चीज़ अब काम आ रही है जो पाँच साल पहले, सात साल पहले इंप्लीमेंट करी थी। अब कंटेंट बनेगा कैसे? टाइटल क्या मैं अपने दिमाग से सोचूं? नहीं, जो लोगों को चाहिए या YouTube पे मोस्टली सर्च होता है मैं वो करूंगा। जैसे YouTube का टाइटल मैं सर्च करूंगा और वो सजेशन में खुद खुल के आ जाएगा, ये सजेशन, ये सजेशन। फॉर एग्जाम्पल ये वीडियो बन रही है YouTube के लिए, तो मैं YouTube डालूंगा, वो नीचे सजेशन दिखा देगा, how to grow on YouTube, title खुल गया, एक उठाया, पेस्ट मारा। मैंने बुद्धि यूज करी कुछ अपनी ज्यादा इसमें, मैं कहां मेहनत कर रहा हूं कंटेंट क्रिएट करने में। ये कंटेंट तगड़ा है कि नहीं है, जबरदस्त कंटेंट है ना, तो तो रुक के देखेगा ही ना कंटेंट। मैं इसे उठाऊंगा, मैंने, तुमने एक चीज ध्यान है, मैंने YouTube ग्रोथ, फॉलोअर्स, सब्सक्राइबर्स इस चीज के बारे में दो तीन बार बोला अभी। क्यों बोला है कोई बताएगा?
एल्गोरिथम सुनेगी उसे।
करेक्ट, एल्गोरिदम कीवर्ड्स पकड़ता है। मैं YouTube ग्रोथ के बारे में बात कर रहा हूँ, YouTube सब्सक्राइबर के बारे में बात करता हूँ, तो YouTube आपने देखा होगा ऑटोमेशन पे वो आज से कैप्शंस आते हैं, तो समझ गया ना कि वो खुद लिख रहा है तो वो कैप्शन पकड़ता है। तो इसको अब ये एसईओ के अंदर आता है, ठीक है, एसईओ के अंदर हमने टाइटल लिया, वीडियो के यहाँ पे पेस्ट किया टाइटल, ये है हमारी वीडियो का प्राइमरी कीवर्ड आगे डाला, वीडियो के अंदर वही YouTube ग्रोथ के बारे में हमने बोला, तो ये हमारा एक तरीके से एसईओ है। मेरे लिए टैग्स इंपॉर्टेंट नहीं है। अब यहाँ पे जो लोग ये, ये जो सजेशन मारे, इन पे अगर तुम एंटर करके देखोगे, जो भी जितनी वीडियो होगी सारी व्यूज वाली वीडियो होगी, कोई भी ऐसे नहीं होगी दो सौ तीन सौ व्यूज पड़े, हजार लाख, दो लाख, तीन लाख, एक मिलियन, ऐसे व्यूज आएंगे। अगर एंटर करोगे सर्च बार पे जाके, अब हमने ये टॉपिक लिया तो हम कहां पे आ जाएंगे सजेशन में इनके, क्योंकि ये वीडियो किस चीज से रिलेटेड है, इस टॉपिक से रिलेटेड। अगर तुम्हारी वीडियो किसी के सजेशन में आ रही है, यू आर लकी, मतलब आपको अच्छा ट्रैफिक मिलेगा, क्योंकि उसका इंटेंट है वो प्रॉब्लम सर्च कर रहा है और यहां पे आने के बाद अगर हमारी वीडियो पे क्लिक कर रहा है तो ये बहुत अच्छा ट्रैफिक माना जाता है। टाइटल उठाया सर्च करके, जिस वीडियो पे ज्यादा व्यूज लग रहे हैं, जो सारी हमारी वीडियो से रेजोनेट कर रहा है कंटेंट से, पेस्ट किया। पेस्ट करने के बाद उस पर व्यूज भी बढ़ेंगे क्योंकि ये हाईली सर्चेबल है। दूसरा ये सजेस्टेड में दिखाई देगा अगर कोई इन हाईली सर्चेबल टॉपिक को देख रहा है। मैं अपनी तरफ से कंटेंट नहीं बनाऊंगा, मैं अपनी तरफ से नहीं सोचूंगा कि मुझे टाइटल ये रखना चाहिए, मुझे वो रखना चाहिए, टाइटल से ये हो जाएगा। टाइटल सर्च करने की जरूरत ही नहीं है। सजेस्टेड में आ गया, अच्छा ट्रैफिक हो गया, गेन कर गए। अब बात आती है मेन थंबनेल की। थंबनेल सबसे बड़ा मेन मैट्रिक्स है। थंबनेल के अंदर बहुत लोग कबाड़ भर देते हैं, बहुत सारे कीवर्ड भर देते हैं, ये करना ये करना। सिर्फ दो या तीन प्राइमरी कीवर्ड वीडियो के। अगर YouTube ग्रोथ के बारे में है तो YouTube ग्रोथ लिख दो, टेन थाउजेंड फॉलोअर्स लिख दो, या कुछ भी लिख दो जो भी तुम्हें लगता है। अब थंबनेल के अंदर हमारी जो पिक्चर रहेगी वो हमेशा कहाँ रहेगी, राइट हैंड साइड। इसके पीछे रीजन पता है ना? इसके पीछे रीजन ये है कि यहाँ पे टाइम आता है, अगर हम कोई टेक्स्ट लिखेंगे ना तो छुप जाएगा इसके अंदर, तो हम यहाँ पे अपनी पिक्चर लगाते हैं, टाइम उसके ऊपर भी रहेगा, और यहाँ पे टेक्स्ट लिखते हैं लेफ्ट हैंड साइड। इसमें हमें कुछ कलर्स का ध्यान रखना है। मेरे YouTube channel पे शुरू से क्या ऑब्जर्व करा कि मैं कौन-कौन से कलर यूज नहीं करता।
ग्रीन।
मैं हाँ ब्लैक नहीं करता, वाइट नहीं करता, येलो थोड़ा सा करता हूँ कभी कभी, वो वो नियॉन वाला। रीजन है हमें कौन कौन से कलर यूज नहीं करने। पहला रेड कलर हमें यूज नहीं करना, दूसरा ब्लैक कलर हमें यूज नहीं करना, ग्रे कलर यूज नहीं करना और व्हाइट कलर यूज नहीं करना। इसके पीछे रीजन ये है कि YouTube की जो थीम है वो इस कलर की होती है, हमारे थंबनेल मिक्स हो जाएंगे। अगर YouTube अगर उस पे नहीं चला रखी है ब्लैक मोड पे, तो सिंपल सा ये है कि हमें ये कलर दिखेंगे और वो उसमें नहीं दिखेगा। कौन कौन से कलर इस्तेमाल करने हैं? ग्रीन, ब्लू जो आजकल हमारा चल रहा है, ऑरेंज, और क्या हो सकता है, येलो। ये कंट्रास्ट कलर है। कंट्रास्ट मतलब जो एकदम से अलग से चमकता है। एलेक्स होमोजी ब्लू, मेरा देखा था पिंक और पर्पल सबसे अलग, संदीप महेश्वरी पिंक और पर्पल, राइट। तो हमें ये कलर इस्तेमाल करने हैं। जो मोटी मोटी गलती हम कर रहे थे YouTube पे अभी तक, वो ये था कि हम ना हुक बना रहे थे और ना हम ऑफर कर रहे थे वीडियो को। अगर किसी ने ये स्ट्रेटेजी फॉलो कर ली, बस इतनी सी, ये बहुत रिफाइन करके बता रहा हूं, नहीं तो महाभारत है YouTube के अंदर बहुत सारी। टाइटल सर्च करा, वो डाला, टैग्स ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते, जो भी इसमें आ रहे हैं इसमें तुम टैग्स डाल सकते हो, वो उससे रेजोनेट करेगा थोड़ा बहुत जितना भी चलता है, लेकिन टाइटल मेन है, वो डालोगे खुद ही सर्चेबिलिटी बढ़ेगी, उससे रेजोनेट करेगा, सजेस्टेड वीडियो में आओगे, अच्छा ट्रैफिक आएगा, क्वालिटी और एंगेज्ड ऑडियंस बढ़ेगी। YouTube का एक बहुत ही पावरफुल टूल है जो हम यूज ही नहीं करते बहुत लोग, वो तो किसी प्लेटफॉर्म में है ही नहीं ऐसा। क्या है?
ऑफिशियल YouTube का ही क्रिएटर स्टूडियो जो प्रोवाइड कराता है एनालिटिक्स देखने के लिए।
एनालिटिक्स। हम जब भी परफॉर्मेंस मार्केटिंग करते हैं तो हम बहुत बारीकी से जाते हैं, इतना चला गया, इतना सीटीआर रेट चला गया, क्योंकि उसमें हम मेहनत कर रहे हैं, पैसा जा रहा है। लोग सोचते हैं फ्री का है, फ्री का नहीं है। अगर तुम जितनी डीप एनालिसिस अपने पेड कंटेंट के लिए कर रहे हो, फ्री के लिए कर लिया, तो आप अपना youtube channel दो से तीन महीने के अंदर लाख सब्सक्राइबर क्रॉस कर सकते हो, लाख सब्सक्राइबर, अगर तुम इसके ऊपर सही से काम कर लो तो। तो एनालिटिक्स अगर किसी को जाना है, किसी को YouTube पे जाना है, तो एनालिटिक्स पे काम करना स्टार्ट करो बहुत डीपली। कहां से आ रहा है, क्यों आ रहा है, कैसे आ रहा है, कैसे इंप्रोवाइज किया जा सकता है, वो सारी चीजें। स्टार्टिंग में जो लोग YouTube स्टार्ट कर रहे हैं, तुम लोगों को अपना भी स्टार्ट करना तो बहुत क्लियर है, कम वॉल्यूम में कभी नहीं पहुंच पाओगे। अगर सोच रहे हो कि मैं हफ्ते में या महीने में एक वीडियो बनाकर, नहीं, आपको चाहिए वॉल्यूम।
ज्यादा वॉल्यूम। मैं कैसे YouTube पे सक्सेसफुल हो पाया पहले? क्योंकि मैंने वॉल्यूम में कंटेंट डाला, बहुत कंटेंट डाला, कंसिस्टेंट बेसिस पे डाला। तीन वीडियो, चार वीडियो, पांच वीडियो, छह वीडियो, डेली वीडियो। कितनी वीडियो थी हमारे YouTube channel पे? हजार। कितने डिलीट करी हमने? हजार के आसपास वीडियो डिलीट करी हमने,
डिलीट क्यों की है?
क्योंकि हमने नीश चेंज कर दिया अपना।
पहले Instagram मार्केटिंग था।
तो वॉल्यूम एक लेवल पे पहुंच गया। अब देखो हर्ष बेनीवाल या एलेक्स होमोजी, ईमान गाजी या जितने भी एक्स वाई जेड सब YouTube हैं, बीबी की वाइन्स, क्या ये रेगुलर वीडियो डालते हैं अब? नहीं, इन्होंने वॉल्यूम डाल के वो चीज गेन कर ली स्टार्टिंग में। तो स्टार्टिंग में वॉल्यूम गेम बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन बाद में नहीं। अभी हमारे पास एक्चुअली में इतना टाइम ही नहीं, अगर हमें ऑडियंस को रिपीटिव कंटेंट देना है, जैसे अमित भड़ाना बहुत ज्यादा चला पहले, अब नहीं चल रहा, अब तो मैं वीडियो भी देखना भूल गया शायद उसकी। क्यों? पहले वो रिपीटिवली कंटेंट देता था, ज्यादा कंटेंट देता था, लेकिन अब वो हाई एंड प्रोडक्शन में चला गया, कम वीडियो देता है, पर उसकी अथॉरिटी बन गई ना, अमित भड़ाना को लोग जानते हैं। इसी तरीके से हम एक ही वीडियो इसलिए डाल रहे हैं बिकॉज हम बहुत ही क्वालिटी कंटेंट पे काम कर रहे हैं। अगर कोई बिजनेस ओनर ये देख लेगा पगला जाएगा, ये चीज अगर हमें पता लग जाए तो हमारा बिजनेस ग्रो हो जाए, अथॉरिटी बन जाए, जो हम नहीं बेच पा रहे वो हम बेच पाएंगे। बहुत सिंपल है। तो वॉल्यूम के ऊपर काम करना पड़ेगा स्टार्टिंग में, जो नए YouTube channel बना रहे हैं या जिनको जरूरत है, ये आप लोगों को बताने के लिए। बट हम अभी हफ्ते में एक वीडियो डालेंगे और उसको बहुत तगड़ा कंटेंट डालेंगे। YouTube का गेम समझ में आया कि YouTube का गेम क्या है, हम क्या गलती कर रहे थे, हमें क्या इंप्रूव करना है, बस यही चीजों का हमें ध्यान रखना है। और थंबनेल, टाइटल और सजेस्टेड वीडियो में कैसे पहुंचना है, हाई सर्च वॉल्यूम कैसे लेके आनी है YouTube channel के ऊपर। इस तरीके से हम YouTube channel स्टार्ट करेंगे और ग्रो करेंगे। स्टार्ट किया, स्टार्ट तो ही हमारा, मतलब गेन करेंगे जो हमें मिलियंस में पहुंचना है इस साल, ठीक है। आई होप गाइज आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करना, ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करना, सब्सक्राइब करना। एंड इन दोनों वीडियो ने मेरी बिजनेस में बहुत मदद करी है, जो आपको ये साइड में दोनों वीडियो दिख रही है, अगर आप देखोगे ये इसी वीडियो की तरह बहुत इन डेप्थ वीडियो है जो कि बहुत पावरफुल है, आपके बिजनेस को 360 चेंज और प्रॉफिटेबल बना सकती है। So I will see you in these videos.